Savi पहुंचेगी सई के पास क्योंकि उसे सई की बहुत याद आ रही है और सई कंफर्टेबल बिल्कुल नहीं है।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल Ghum Hain Kisikey Pyaar Meiin के आने वाला एपिसोड काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसा कि आपने देखा कि आशका सई यानी अपनी बेटी को घर पर लाई है, लेकिन यहाँ पर उसका ना तो ख्याल रख रही है और ना ही उसके साथ टाइम स्पेंड कर रही है। आज पहला दिन था सई का घर पे और आशका आते ही आप देखेंगे अंश के साथ सीधे पार्टी के लिए निकल जाती है और सई को घर पे नींद नहीं आ रही है। सई यहाँ अपनी परी आंटी को याद करती है और आप देखेंगे वो परी आंटी को कॉल भी करती है। सभी का भी सई के बिना मन नहीं लग रहा था। यहाँ पर आप देखेंगे सभी सही से बात करती है, उसे फ़ोन पर कहानियाँ सुनाती है, उसकी नैनी को बोलती है कि इसे इस तरह से चद्दर में रैप कर दो, वो अच्छे से सो जाएगी और सचमुच सही सो जाती है। दूसरे दिन आप देखेंगे सभी को इस बात पर डाउट होगा कि आज पहला ही दिन था और उसकी माँ उसे छोड़कर पार्टी में चली गई और उसे इस बात का भी एहसास होगा कि सही वहाँ खुश नहीं है और ऐसे में सभी पहुँच जाएगी सही के पास उससे मिलने और ये बात आशका और अंश को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी।